Hello friends, welcome to my channel. मैं हूँ काव्या। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस खूबसूरत Rare Plant के बारे में जिसका नाम है Red Button Ginger. इसके और भी कई नाम हैं जैसे कि Indian head ginger, spiral ginger, red cone ginger या स्कारलेट स्पाइरल फ्लैग। इसे कॉस्टस वुडसोनी भी कहते हैं। और ये एक ऐसा प्लांट है जो कम केयर में बहुत ही इजीली ग्रो होता है और इस पर फ्लावरिंग लगभग आपको पूरे साल देखने मिलता है। एक फेवरेबल लोकेशन आप अगर इसे देते हो तो पूरे साल आपको ये फ्लावरिंग दे सकता है। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है फ्रेंड्स। तो ये रेयर भी है, हो सकता है आपके नर्सरीज पर मिल जाए। अगर मिलता है तो ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा। रेड एंड ग्रीन कॉम्बिनेशन अगर आप अपने गार्डन में चाहते हो तो ये प्लांट परफेक्ट होगा। प्लांट की हाइट लगभग चार फीट तक होती है और ये ग्रो होता है राइजोम्स के थ्रू। तो अगर आपके यहाँ पर ये प्लांट नहीं मिल रहा है तो आप ऑनलाइन इसके राइजोम्स परचेज करके भी आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हो। इसके पत्ते जितने खूबसूरत है उतना ही खूबसूरत इसका फ्लावरिंग बड है। आप देख सकते हो कोन शेप में इसका फ्लावर बड प्रोड्यूस होता है और कोन के सेंटर में एक इंच जितना एक फ्लावर प्रोड्यूस होता है जिसका कलर रेड ऑरेंज या रेड येलोइश होता है। ये जो कोन शेप का जो बड है ये लास्ट करता है लगभग 10 से 15 दिन तक और इसी की वजह से इसकी ब्यूटी और निखर कर आती है। जब इनके स्टेम्स पर इस तरह के कोन शेप के रेड बड्स बनते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लुक देता है गार्डन को। बात करते हैं इसकी सॉइल की, तो आपको इसे देना होगा रिच मॉइस्ट सॉइल जिसका जो पीएच लेवल है वो न्यूट्रल से एसिडिक होना चाहिए। तो आप इसे सैंडी सॉइल दे सकते हो। जैसे कि मैंने बताया है ये राइजोम से ग्रो होता है तो आपको इसे बहुत ही वेल ड्रेन्ड सॉइल देना होगा जिसमें पानी बिल्कुल भी ठहरता ना हो, वरना जो राइजोम्स है वो गल जाएंगे, रॉट हो जाएंगे। तो आप इसे सैंडी सॉइल दीजिएगा। सॉइल में आप दे सकते हो फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी वाला रेशियो, यानी fifty percent sand, thirty percent soil और ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट और थोड़ा सा नीम खली और सीवीड जो ग्रेन्यूल्स है वो आप ऐड कर लीजिए। बस इतने ही फर्टिलाइज़र के साथ अगर आप इसे ग्रो करते हो सॉइल में तो ये बहुत ही इजीली ग्रो हो जाता है। वाटरिंग की बात कर ले तो इसे बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने जैसे बताया कि ये राइजोम से ग्रो होता है तो इसे अगर आप पानी ज़्यादा दे दोगे तो राइजोम्स गलने के यानी रॉट होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो आप चेक करके ही पानी दीजिएगा। आप इसकी सॉइल को मॉइस्ट रख सकते हो, सौगी बिल्कुल भी मत रखिएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स लोकेशन या सनलाइट की, तो आप चाहो तो इसे फुल सनलाइट में ग्रो कर सकते हो, बट मेरा सजेशन ये होगा कि आप इसे मॉर्निंग की या इवनिंग की सनलाइट दीजिए, या फिर आप इसे एक ऐसा लोकेशन दीजिए जहाँ पर इसे ब्राइट लाइट मिलती रहे। तो ये जो लोकेशन मैंने इसे दिया है इस पर इसे सिर्फ ब्राइट लाइट आती है, कोई भी सनलाइट इस पर नहीं आता है। आप देख सकते हो ये लीफ बन, तो इस प्लांट को मैंने डायरेक्ट सनलाइट में रखा था तो आप देख सकते हो इस तरह के लीफ बन की प्रॉब्लम इस प्लांट पर हुई थी। तो अगर आप चाहते हो आपके प्लांट पर इस तरह के खूबसूरत पत्ते ग्रो हो बिना कोई लीफ बन के, तो आप इसे या तो मॉर्निंग की या इवनिंग की, या फिर आप एक ऐसा लोकेशन दीजिए जहाँ पर इसे पूरे दिन की ब्राइट लाइट मिलती रहे। फर्टिलाइज़र की बात करें तो इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है, कम फर्टिलाइज़र में भी ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। मैं इसे हर पंद्रह या दस दिन के गैप में लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ। जो मैं काउडंग लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाती हूँ वही इसे देती हूँ। लिक्विड फर्टिलाइज़र से इस प्लांट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है। आप चाहो तो सॉलिड भी दे सकते हो। सॉलिड में आप वर्मी कंपोस्ट, नीम खली हर महीने में एक बार आप दे दीजिए, बस इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी। बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैंने बताया ये बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट है, आप कह सकते हो नेग्लिजिबल प्लांट है। बस आप इसे ले आइए और एक इसके फेवरेबल लोकेशन दे दीजिए, बस ये प्लांट ग्रो करता रहेगा और फ्लावरिंग भी करता रहेगा। सो, अब बात करते हैं फ्रेंड्स पेस्ट की। तो मैंने किसी भी तरह का इस पर पेस्ट अटैक नहीं देखा है, तो प्रिकॉशन के तौर पर आप नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हो। नीम ऑयल दोनों ही काम करता है, फंगीसाइड और पेस्टिसाइड का। तो अगर आपके प्लांट पर किसी भी तरह का पेस्ट है तो आप नीम ऑयल स्प्रे कीजिएगा, और अगर ज़्यादा सीवियर कंडीशन हो तो आप केमिकल भी यूज़ कर सकते हो। बट आप अगर रेगुलर इंटरवल पर नीम ऑयल यूज़ करते हो तो आपको केमिकल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होगी। अब बात करते हैं फ्रेंड्स प्रोपोगेशन की। तो आप इसे दो तरीके से प्रोपोगेट कर सकते हो। पहले तो है राइजोम्स के थ्रू, तो आप इनके राइजोम्स को डिवाइड करके प्रोपोगेट कर सकते हो, और जो दूसरा तरीका है वो है स्टेम्स के थ्रू। तो आप कोई भी एक हेल्दी स्टेम ले लीजिए, उसे कट करके आप सैंडी सॉइल में लगा दीजिए, ये बहुत ही ईजीली प्रोपोगेट हो जाता है। प्रूनिंग की बात करें तो जैसे ही ये रेड बड कंप्लीट हो जाता है तो इसके जो पत्ते हैं, स्टेम के जो पत्ते हैं वो येलो होने लगते हैं और कभी-कभार स्टेम भी ड्राई होने लगता है, जिसकी वजह से हमारा जो प्लांट है वो लेगी सा लगता है, बिल्कुल भी ग्रीनरी लुक नहीं आता है उसमें। तो अगर आप चाहते हो आपका प्लांट ग्रीन और हेल्दी दिखे तो आप जैसे ही इसके पत्ते पीले पड़ जाए तो आप इसकी स्टेम की प्रूनिंग कर दीजिएगा, बेस से इसको प्रून कीजिएगा ताकि और भी बेबीज़ ये प्लांट प्रोड्यूस कर सके। सो फ्रेंड्स, आई होप मैंने सारे ही पॉइंट्स कवर कर लिए हैं, बट फिर भी आपको किसी भी तरह की क्वेरी हो इस प्लांट रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। एंड आई होप आपको ये जो इन्फॉर्मेशन दिया है मैंने red button ginger या क्रीप जिंजर पर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो इन्फॉर्मेशन तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिना सब्सक्राइब किए बिल्कुल भी मत जाइएगा और आप बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं वीडियोस अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, हेल्दी रहिए and thanks a lot for watching my videos friends.